जय माता दी मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। मित्रों, आज नवरात्र का छठा दिन है। आज मैं आपको माता कात्यायनी की व्रत कथा, माता कात्यायनी का स्वरूप कैसा है और साथ ही माता कात्यायनी की पूजा अर्चना कैसी करी जाती है इस बारे में बताऊंगी। माता के प्यारे भक्तों, आइए अब सुनते हैं माता कात्यायनी की कथा। जो माता की कथा सुनता है या पढ़ता है, माता उसके सभी मनोरथ पूर्ण करेंगी। आप सभी भक्त माता की इस कथा को पूर्ण विश्वास एवं सच्ची निष्ठा से सुने और माता से अपने सभी मनोरथ पूर्ण करने का निवेदन करें। आप सभी से एक विनम्र निवेदन है कि आपने अब तक Sangeeta's Pen YouTube channel subscribe नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे आपको हर लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले मिल सके। बोलो माता कात्यायनी की जय। माता कात्यायनी को भोग में शहद का भोग लगाया जाता है और इन्हें पीले रंग से बनी हुई चीजें बहुत पसंद है, तो माता को शहद और पीले रंग से बनी हुई चीजों का ही भोग लगाएं। तो आइए अब सुनते हैं माता कात्यायनी की व्रत कथा। नवरात्र के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों का पूजा अर्चना किया जाता है और माँ से आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। माँ दुर्गा के छठे रूप को माँ कात्यायनी के रूप से जाना जाता है। इन्हें महिषासुर मर्दिनी नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार महर्षि कात्यायन ने संतान प्राप्ति के लिए माँ भगवती की कठोर तपस्या की। महर्षि कात्यायन की कठोर तपस्या से माँ भगवती अति प्रसन्न हुई और उन्हें साक्षात दर्शन दिए। कात्यायन ऋषि ने माँ के सामने अपनी इच्छा प्रकट की। इस पर माँ भगवती ने उन्हें वचन दिया कि वह उनके घर में पुत्र के रूप में जन्म लेंगी। और उस समय महिषासुर नाम के एक दैत्य का अत्याचार प्रतिदिन तीनों लोकों में बढ़ता ही जा रहा था। इससे सभी देवी देवता अत्यधिक परेशान थे। तब त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश यानी कि भगवान शिव ने अपने तेज से एक देवी को उत्पन्न किया, जिन्होंने महर्षि कात्यायन के घर जन्म लिया। महर्षि कात्यायन के घर जन्म लेने के कारण उन्हें कात्यायनी नाम से जाना जाता है। और माता रानी के घर में पुत्री के रूप में जन्म लेने के बाद ऋषि कात्यायन ने सप्तमी, अष्टमी और नवमी तिथि पर माँ कात्यायनी की विधि विधान से पूजा अर्चना की। इसके बाद माँ कात्यायनी ने दसवीं के दिन महिषासुर का वध किया और तीनों लोगों को उसके अत्याचार से मुक्ति दिलाई। तो ये थी माता कात्यायनी की व्रत कथा यानी छठे नवरात्र के व्रत कथा। नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा विधि क्या है, इस बारे में अगर बात करें तो आप नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा के लिए सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निर्वृत्त हो जाए और उसके बाद नीले या फिर पीले रंग के वस्त्र धारण करें। वैसे इस दिन नीले रंग के वस्त्र अधिक पहने जाते हैं, तो आप कोशिश करें कि नीले रंग के वस्त्र पहने। इस दिन माँ को श्रृंगार में लाल रंग के वस्त्र अर्पित करें। इसके साथ ही विधि विधान पूर्वक माता कात्यायनी की पूजा करें और उन्हें पीले पुष्प साथ ही शहद अर्पित करें, क्योंकि माता को पीला रंग बहुत अधिक प्रिय है और शहद का ही इन्हें भोग लगाया जाता है। साथ ही विधि विधान से माँ कात्यायनी की पूजा करने के बाद उनकी आरती करें और अपने समस्त घर के सदस्यों को प्रसाद दें, आरती दें और अपने घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लें। तो ये थी माता कात्यायनी की व्रत कथा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो में दी गई जानकारी थोड़ी भी उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसी भक्ति से परिपूर्ण जानकारियों के लिए मेरे YouTube channel Sangeeta's Pen को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही किसी भी विषय में डिटेल से जानने के लिए आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट कर सकते हैं। ब्लॉग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार विजिट अवश्य करें। Thank you for watching. Happy Navratri. Mata Rani आपके सभी दुखों को, सभी कष्टों को हर ले और आपके घर जीवन में सुख शांति लाए। धन्यवाद।